Good afternoon. Online भी सबको नोट्स मिल गया है क्या? जिनको नहीं मिला है बता देना। आप हिंदी इंग्लिश दोनों मिल चुका है आप लोगों को? हम्म। आ, कल हम लोगों ने फंडामेंटल राइट स्टार्ट किया था। आज हम लोग फंडामेंटल राइट के अंदर जाकर देखेंगे कि करंट अफेयर में हमारे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि आर्टिकल 15 एंड 16 के अंदर पे हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पॉलिटी रिलेटेड वो ईडब्ल्यूएस का है। ईडब्ल्यूएस के हर एस्पेक्ट को हम लोग समझेंगे और उसको एज अ कहानी की तरह क्लास में ही आज कंप्लीट करेंगे अच्छे से। ठीक है, उसके बाद हम लोग हिजाब का इशू पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग एक और इशू है ज्ञानवापी एंड उससे रिलेटेड कौन सा इशू है, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट। तो हमारे लिए ज्ञानवापी इशू कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट होगा कि जब इस पे कोई क्वेश्चन आएगा तो आप लोग ज्ञानवापी का मुद्दा प्लीज नहीं उठाना है हम लोग को। उसमें शिवलिंग ये वो पूरा जो कहानी आप लोग आसपास सुन रहे होंगे उसको नहीं लिखना है कहीं भी। एक दो जगह हम लोग बस कॉन्टेक्चुअल रेफरेंस देंगे, ये नहीं कि इमोशन में बह के कि अभी वो आया था उसने तोड़ दिया मंदिर फिर मस्जिद बना दिया। हमें मंदिर मस्जिद के झगड़े में कहीं भी नहीं जाना है अपने पूरे आंसर में, हमें पॉइंट पे रहना है। और हमारा पॉइंट क्या है वहां पे, palace of places of worship act, उसी के इन एंड अराउंड हम लोग घूमते रहेंगे। क्वेश्चन को यदि आना भी होगा तो उसी के क्वेश्चन के इन एंड अराउंड पूछेगा। क्वेश्चन कभी भी वो कंट्रोवर्शियल कभी नहीं पूछेगा। एक बार गवर्नर का एक क्वेश्चन पपेट करके काफी कंट्रोवर्सी में आ चुका है और कभी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज ऐसे डिबेट्स में जाना पसंद नहीं करती है। खुद भी वो बहुत सेंसिटिव होती है, इवन इन इंटरव्यू वो बहुत सेंसिटिव होते हैं, जब तक कि आप कोई ऐसी बात ना कह गए हो। ठीक है, आप ऐसी कोई प्रोवोकिंग बात करोगे तो काउंटर क्वेश्चन हो सकता आएगा, लेकिन वो खुद भी बहुत सेंसिटिव होते हैं। तो अभी हम लोग फर्स्ट हाफ में ये तीन इशू निपटाएंगे, उसके बाद हम लोग लिखेंगे और फिर हम लोग आज डीपीएसपी कंप्लीट करेंगे और डीपीएसपी में जो करंट अफेयर इशू है उसको भी हम लोग आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। ठीक है, थोड़ा आज फास्ट मूव करेंगे, आप लोग को बहुत सारे आर्टिकल याद है तो हमारे लिए आज फास्ट मूव करना आसान हो जाएगा। ठीक है, प्लीज बैठ जाइए। तो ये हम लोगों ने कल भी देखा था। अब ये देखिए, हम लोग जितेंद्र जी, उन्होंने गलत सीट लगा दी है, ये आई थिंक गलत लगा दिया है। हाँ चलिए मैं शुरू करता हूँ, ठीक है। आ, कल हम लोगों ने फंडामेंटल राइट्स पढ़ा था, है ना। तो आज हम लोग फंडामेंटल राइट्स के मेनली आर्टिकल 15 एंड 16 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और हम लोग देखेंगे कि आर्टिकल 15 जो है वो कहाँ इफेक्टिव है, आर्टिकल 16 जो है वो कहाँ इफेक्टिव है और कैसे वो ईडब्ल्यूएस से कनेक्टेड है, ठीक है। और उन्हीं बातों को हम लोगों को ध्यान में रखना है। अब आर्टिकल 15 क्या पढ़ा था हम लोगों ने कल, क्या बताता है? प्रोहिबिशन, प्रोहिबिट द डिस्क्रिमिनेशन, किन चीजों पे? पांच, क्या क्या है? Religion, race, caste, sex, place of birth. ये क्लियर है। और ये हमें पता है कि इसके अंदर भी दो प्रोविजन है, सेकंड हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इसमें हमें ये क्या बता रहा है, हमें ये बता रहा है कि ये क्या कर रहा है, ये भी स्टेट पे प्लस प्राइवेट इंडिविजुअल पे, ठीक है, दोनों पे क्या कर रहा है कि कोई भी इन ग्राउंड्स पे यदि डिस्क्रिमिनेट करता है तो हम लोग अगेन कहां जा सकते हैं, कोर्ट पे। मतलब किसी को भी अधिकार इन पांच पैरामीटर्स पे नहीं है करने का। अब जब मैटर ईडब्ल्यूएस का आया, ठीक है, तो ईडब्ल्यूएस क्या है? Economic weaker section. अब हमने इसमें क्या किया, hundred and third constitutional amendment act लाया और क्या किया कि हमने 10% रिजर्वेशन किसको दिया, जनरल कैटेगरी को, वो स्टूडेंट्स जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं बट किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल कैटेगरी से। तो अब ये क्वेश्चन आया कि लेकिन अब आप कैसे डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं कि आप किसी को रिजर्वेशन दे रहे हैं। इसका मतलब कि कुछ हमें चेंज लाना होगा यहां अपने आर्टिकल 15 में। तो आप देखेंगे इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया। और कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया, 103rd। अब यहां पे क्वेश्चन आप लोग के दिमाग में भी आया होगा कि हम कहते हैं कि जो 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया उसने कहां कहां चेंज लाया, 15 एंड 16। तो 15 में क्यों, 15 में तो समझ में आ गया कि इन क्राइटेरिया पे था एक डिस्क्रिमिनेशन, तो हमने उसको हटाने के लिए, एक्सेप्शन बनाने के लिए ये किया। लेकिन 16 में क्यों?
तो इसका मतलब है कि जब भी हम 15 की बात करते हैं, हमने किसमें चेंज लाया? आर्टिकल 15 एंड आर्टिकल 16। इसमें हमने क्या इंसर्ट कर दिया? 15 सब क्लॉज 6 एंड 16 सब क्लॉज 6। अब इसका यह मतलब था, जब भी हम 15 की बात कर रहे होंगे, जब भी हम 15 की बात कर रहे होंगे और उसके जो भी एक्सेप्शंस होंगे, हम अभी एक्सेप्शंस भी देखेंगे, तो किसकी बात कर रहा होगा? एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स। कि हमें किसी को, जैसे हम कहते हैं कि socially and economically backward people हैं, तो उनको हमने रिजर्वेशन दिया, ओबीसी को कोटा दिया, एससी को कोटा दिया, एसटी को कोटा दिया, वो किसके एक्सेप्शंस हैं? आर्टिकल 15 के। तो जहां जहां हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की बात करेंगे वो कहां एक्सेप्शन जाएगा? आर्टिकल 15 में, ठीक है। लेकिन वहीं जैसे ही हम जॉब को ले आएंगे वो कहां हो जाएगा? आर्टिकल 16 में। तो अब आपको समझ में आया कि हमें अमेंडमेंट करने की इन दोनों में क्यों जरूरत पड़ी, क्योंकि आर्टिकल 15 कहता है कि it prohibits discrimination on the basis of religion, race, caste. तो कास्ट आ गया ना। अब कास्ट पे हम किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में हम प्लेस दे रहे हैं, कोटा दे रहे हैं, इसका मतलब है कि हम डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं। तो उस डिस्क्रिमिनेशन को एक्सेप्शन बनाने के लिए हमें उसमें चेंज लाना होगा, तो इसीलिए हमने इसमें ये इंसर्ट किया, ठीक है, इसमें अमेंडमेंट लाया। और जब जॉब की बात करते हैं तो आर्टिकल 16 क्या कहता है? Employment, equal opportunity in public. तो मतलब अब पब्लिक एम्प्लॉयमेंट जॉब हो गया। जॉब में भी हम कह रहे हैं कि ईडब्ल्यूएस को, आप जैसे bpsc है, ये भी एक जॉब है, इस जॉब में भी हमने कहा ना कि ईडब्ल्यूएस के लिए 10% रिजर्वेशन होना चाहिए। अगेन मैं ये टॉपिक पढ़ा रहा हूं तो इसमें जो ये जनरल कैटेगरी, ओबीसी, एससी, एसटी शब्द आएगा तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं कोई इंटेंशन से कह रहा हूं, ये टॉपिक का डिमांड है, तो कोई प्लीज हर्ट नहीं होना है, ठीक है, कि अरे सर आप ऐसे कैसे बोल रहे हो, बहुत बार बच्चों को लगता है, तो ऐसी कोई मेरी इंटेंशन नहीं है, मैं बस इस टॉपिक को डील कर रहा हूं और उस टॉपिक को डील करते वक्त मेरे लिए जनरल कैटेगरी, ओबीसी बोलना, एससी बोलना, एसटी बोलना मजबूरी है, ठीक है, तो प्लीज डोंट माइंड। तो ठीक है, चेंज करेंगे आप, कर दीजिए, क्लियर है आप लोग? तो इस इन छोटी बातों को हम माइंड में नहीं रखेंगे। तो हम, मैं ये बात कर रहा था कि जैसे ही हम आर्टिकल 15 की बात करेंगे हमारे दिमाग में क्लियर हो जाना चाहिए कि यहाँ हमेशा हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के टर्म में बात कर रहे होंगे कि यहाँ हमें कुछ किसी को एक्सेप्शन देना है, किसी को रिजर्वेशन देना है, कोटा देना है। और जैसे ही हम जॉब की बात करेंगे हमें आर्टिकल 16 को इन्वोक करना होगा, उसमें चेंज लाना होगा, उसमें अमेंडमेंट लाना होगा, ठीक है।
हो गया। अब ये देखिए, मैं यहाँ दिखाने की कोशिश कर रहा था कि 15 एंड 16 में हम लोगों ने इस चीज़ को इंट्रोड्यूस किया है, कैसे स्टैटिक के साथ हम करंट अफेयर्स को भी इंक्लूड करते चलेंगे। ऐसे ही बाकी भी था, अब उस समय देखेंगे, पहले टॉपिक कंप्लीट करते हैं। हाँ, ये देखिए एक्सेप्शन, मैं थोड़ा पहले आपको एक्सेप्शन पे ले जाना चाहता हूं सो that हमारा बैकग्राउंड क्लियर होगा कि ये पहली बार ऐसा नहीं है, इससे पहले भी क्या किया गया है, special provisions for the advancement of any socially and educationally. ये टर्म आप गांठ बांध के रख लो, क्या, सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड, ये बहुत बड़ा कीवर्ड है, आपको पॉलिटी में इसको बार बार यूज करना है। अभी ईडब्ल्यूएस का आप जब आंसर लिख रहे होंगे तो ये टर्म बार बार आएगा, सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड। उसके लिए अब यहाँ पे क्या क्या हमने बोला, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, उनके लिए हमने कंसेशन दिया पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में। सेम चीज हमने फिर किया स्पेशल प्रोविजंस किन के लिए, ओबीसी के लिए, उनको भी हमने रिजर्वेशन दिया, ठीक है। तो हमने उस समय अमेंडमेंट किसमें लाया, इसमें। अब सेम हम लोग ईडब्ल्यूएस को लेके आ रहे हैं, तो हमें जब पब्लिक इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे होंगे तो हमें कहां लाना होगा, यहां पे, ठीक है। यहां बैकग्राउंड क्लियर है। अब आर्टिकल 16, आर्टिकल 16 भी क्या कहता है कि it provides equality of opportunity in public employment. इसका मतलब है, बैठिए बैठिए जल्दी, कि इक्वालिटी होना चाहिए, लेकिन हम किसी को कोटा दे रहे हैं तो दूसरा आदमी तो डिस्क्रिमिनेट हो रहा है, तो उसको तो हमें एक्सेप्शन बनाना होगा और उस आर्टिकल में हमें अगेन अमेंडमेंट लाना होगा। ईडब्ल्यूएस से अगेन हम क्या देने की कोशिश कर रहे हैं, किसी को जॉब में प्रेफरेंस, तो अगेन हमें अमेंडमेंट किसमें लाना होगा, आर्टिकल 16 में। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ईडब्ल्यूएस। ये हमारे बैकग्राउंड दिमाग में क्लियर है कि इन दो में अमेंडमेंट तो होगा ही होगा। अब रटने की जरूरत नहीं है, हम समझ गए कि जैसे ही एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की बात करेंगे आर्टिकल 15 को इवोक करेंगे, जैसे ही जॉब की बात करेंगे आर्टिकल 16 की बात करेंगे। अब ये मैं कहूंगा कि थोड़ी देर सब चीज छोड़ दीजिए, मेरे को 15 से 20 मिनट दीजिए, ईडब्ल्यूएस मैं सीधा यहां डाल दूंगा, ठीक है। तो 15 से 20 मिनट पेन उन छोड़ के बस कहानी सुनिए थोड़ी देर, ठीक है। और हमने इसको पूरे डायमेंशन में कवर किया है, ठीक है। अब ये एक मेजर इशू आया, ये कि आखिर ये न्यूज में आया क्यों, ठीक है। तो बहुत सारे पिटीशन फाइल हुए, ठीक है। उनमें से एक पिटीशन नीट एस्पिरेंट्स ने भी किया था कि ठीक है आपने ईडब्ल्यूएस बोला, बट ये जो 8 लाख का आपने एक कट ऑफ पुट किया है, 8 लाख का एक जो इनकम बैरियर पुट किया है, वो आप वहां पहुंचे कैसे, क्या क्राइटेरिया था, क्या वो सेम ओबीसी वाला था या इसका कोई और क्राइटेरिया है। ये पिटीशन और ऐसे बहुत सारे पिटीशन फाइल हुए अगेंस्ट ईडब्ल्यूएस। अब एक एक करके हम लोग समझते हैं कि आखिर ईडब्ल्यूएस है क्या, इसका बैकग्राउंड क्या है। ऐसे ही यदि क्वेश्चन भी आएगा तो आपको इसी तरह लिखना है। अब बिफोर ईडब्ल्यूएस, बिफोर ईडब्ल्यूएस जब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए हमने रिजर्वेशन नहीं किया था तो क्या एग्जिस्ट करता था? तो क्या एग्जिस्ट करता था कि provisions for seat and job to be reserved. अब देखिए कहां किसके किसके लिए था, schedule caste, schedule tribes and socially and education. तो ये तीन टर्म बार बार आएगा, schedule caste, schedule tribe, socially and educationally backward class. अब यहां ओबीसी आप मत लिखना, आपको क्या लिखना है, socially and educationally backward class. तो ईडब्ल्यूएस से पहले ये एग्जिस्ट करता था। अब ईडब्ल्यूएस आया तो क्या हुआ, गवर्नमेंट ने क्या इंट्रोड्यूस किया, 10% रिजर्वेशन। किनके लिए, जनरल कैटेगरी सिटीजन्स। ठीक है, अगेन कौन से जनरल कैटेगरी सिटीजन, जो इकोनॉमिकली वीकर हैं। अब हम आगे देखेंगे कि हम किनको इकोनॉमिकली वीकर कह रहे हैं। ठीक है, अब उसका भी क्राइटेरिया हम देखते हैं। तो पहले तो हमें क्लियर है कि पहले क्या था, पहले हम बस SC, ST and educationally and socially backward classes को ही हम देते थे। बट पहली बार ऐसा हुआ कि जनरल कैटेगरी को भी हमने 10% रिजर्वेशन दिया, और जनरल कैटेगरी में भी कौन, जो इकोनॉमिकली वीकर थे। एक और चीज मैं बताना भूल गया, जिन लोगों ने अभी तक जो भी लिखा है और दिखाना चाहते हैं, मैं आराम से यहीं 2 घंटे बैठूंगा और आज आप अपनी दिखाकर ही कॉपी जाए, और शर्माने की बात नहीं है। जितना भी आप लिखे हैं, चाहे जीरो लिखे, आधा पेज लिखे, एक पेज, वो यहाँ से तो हम आगे ही बढ़ेंगे ना। ठीक है, तो आज दिखा के जाइएगा कॉपी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके लिए किया गया क्या, हमने क्या दिया, 10% ईडब्ल्यूएस कोटा। ये किससे इंट्रोड्यूस हुआ, 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। और इससे क्या हुआ, ये कब आया था, 2019 में। और इससे हमने क्या अमेंड किया, आर्टिकल 15 एंड आर्टिकल 16। तो एकदम शुरू में ही हम एकदम एग्जामिनर को क्लियर आइडिया दे देना है कि सर मेरे को सारी बेसिक चीजें पता है। और उसमें हमने क्या इंसर्ट किया, article 15 sub clause C and article 16 sub clause 6। आगे बढ़ते हैं। अब ये आपकी मर्जी पे है कि आप इसको लिखना चाहते हैं कि नहीं लिखना चाहते, बट मैं कहूंगा कि एक लाइन में आप इसको जरूर लिख दीजिए कि आर्टिकल 15 सब क्लॉज 6 क्या कहता है। तो यही कह रहा है कि नथिंग इन दिस आर्टिकल और सब क्लॉजेज और आर्टिकल 19 और clause 2 of article 29 shall prevent state from making. तो ये कह रहा है कि जो ये आर्टिकल मैंने 15 सब क्लॉज 6 लाया है वो in not confrontation with article 19 और आर्टिकल 29 है, मतलब ये दो आर्टिकल उसको रोकेंगी नहीं कोई भी लॉ बनाने में, ठीक है। और वो क्या बना सकते हैं, any special provision for the advancement of, देखो उन्होंने क्या टर्म यूज कर दिया, economically weaker section of citizen other than the classes mention in clause 4 and 5। हम पहले ही मेंशन कर चुके हैं क्लॉज 4 एंड 5 में, तो हमें इस पे इतना डिटेल नहीं जाना है। इसमें उन्होंने क्या इंट्रोड्यूस किया कि कोई भी आर्टिकल नए हमारे रूल को बनाने में नहीं रोकेगी और एनी स्पेशल प्रोविजन किनके लिए, इकोनॉमिक। तो जब आप 15 सब क्लॉज 6 लिख रहे होंगे तो बस इतने तक लिख दीजिए बस, ठीक है। आर्टिकल 15 सब क्लॉज 6 इतना तो कोट कर सकते हैं हम लोग कि any special provision for the advancement of any economically weaker section of the citizen. Clear है? तो ये हमें बताया, पहले बताया था हमें कि एस सी एस टी के लिए हुआ, फिर ओबीसी के लिए हुआ, अब 15 सब क्लॉज 6 ने हमें क्या इंट्रोड्यूस कर दिया, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। ये सब इतना बहुत ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, काफी है। अब आर्टिकल 16 देखिए, आर्टिकल 16 सब क्लॉज 6 क्या कहता है, Nothing in this article shall prevent state from making any provision for the reservation of appointment or post in favor of any economically. यहां उसने किस चीज की बात की, जॉब की, ठीक है। तो यहां से यहां आप फिर कोट कर सकते हैं कि आर्टिकल 16 सब क्लॉज 6 क्या कर रहा है। बाकी से हमें दो नंबर एक्स्ट्रा लेने के लिए हमने यदि article 15 sub clause 6 and 16 sub clause 6 put कर दिया है तो हमें दो मार्क्स एक्स्ट्रा मिल ही जाएगा। Again not whole statement but these two lines. Clear है? आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये क्या कह रहा है कि ये इकोनॉमिक रिजर्वेशन है, किसमें, जॉब में, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, किनके लिए, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है। और ये भी कह रहा है it was enacted to promote the welfare of the poor, not covered under क्या, जो पहले से ही 50% रिजर्वेशन दिया जा चुका है उसके अलावा जो पुअर पीपल हैं उनकी वेलफेयर के लिए ये 10% का रिजर्वेशन दिया गया है।
क्लियर है? तो हम लोग को ये दो पॉइंट भी मेंशन करना है कि ये किन के लिए, एक तो वीकर सेक्शन, ये वीकर सेक्शन कौन है, ये अदर देन 50% हैं जिनको रिजर्वेशन मिल चुका है। और इस पर क्राइटेरिया क्या है? एजुकेशन मींस इकोनॉमिक रिजर्वेशन। पहले अभी तक क्राइटेरिया क्या होता था? सोशल एंड सोशल बैकवर्डनेस। अभी हमने क्या क्राइटेरिया ला दिया? इकोनॉमिक बैकवर्डनेस। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब हमारा क्राइटेरिया क्या है आइडेंटिफिकेशन का, ईडब्ल्यूएस। तो इसमें तीन ब्रॉडर क्राइटेरिया एक है और उसके अंदर फिर सब क्लॉज है। पहला क्या बोलता है, सेंटर ने क्या डिफाइन किया, कितने लाख? 8 लाख। जिनकी भी, अगेन एक वर्ड है ध्यान में रखना है, annual family income less than 8 lakhs. तो ये सेंटर ने डिफाइन किया कि हम उनको वीकर मानते हैं जिनकी पूरी फैमिली इनकम लेस देन 8 लाख रुपीस है। बट क्या यही एक क्राइटेरिया है? नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारे क्राइटेरिया हैं, बट हमने दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया को लिया है। ये तीन लिखिए, मोर देन एनफ है। क्या क्या? Beneficiaries family must not own or possess 5 acres of agriculture, agricultural land, मतलब 5 एकड़ से ज्यादा उस फैमिली के पास एग्रीकल्चरल लैंड नहीं होना चाहिए। मतलब less than 8 lakh, less than 5 acres of agricultural land. और यदि कोई म्यूनिसिपैलिटी या नॉन नोटिफाइड और नॉट नोटिफाइड, मतलब किसी भी तरह के सिटी में यदि रेसिडेंशियल फ्लैट 1000 स्क्वायर फुट का हो या कोई प्लॉट 100 से 200 स्क्वायर यार्ड का हो तो भी आप उस ईडब्ल्यूएस में नहीं आ सकते, मतलब इससे कम होना चाहिए। तो कह रहे हैं ना, फ्लैट ऑफ कितना स्क्वायर फुट, 1000 स्क्वायर फुट, कौन सा यदि फ्लैट बना हुआ है तो 1000 square foot is how much, this whole classroom is 1000 square foot, ठीक है। एग्जैक्ट इज मींस ये पूरा प्लेस जो है कितना है, 1000 स्क्वायर फुट है। तो इतने में यदि आपका कोई फ्लैट है तो आप ईडब्ल्यूएस में, हाँ, होल कोचिंग, होल कोचिंग, ठीक है, क्लियर है। और यदि प्लॉट की बात कर रहे हैं तो कितना, 100 से 200 स्क्वायर यार्ड। तो ये हमारे पास चार, मेनली तीन क्राइटेरिया है। क्या क्या है? पहला क्राइटेरिया क्या है? Less than 8 lakh. Second criteria क्या है? एक साथ, एक साथ, less than 5 acres of agricultural land. दूसरा क्या कह रहा है रेसिडेंशियल प्लॉट को लेकर? प्लॉट नहीं, वो फ्लैट है, तो फ्लैट कितना हो गया 1000 स्क्वायर फुट, और प्लॉट कितना हो गया 100 टू 2 स्क्वायर यार्ड। ये क्राइटेरिया हमने फिक्स किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
अब इनको मिलेगा क्या, ईडब्ल्यूएस को क्या मिलेगा? तो all government jobs and educational institution, whether, ध्यान रखना है, वेदर प्राइवेट और स्टेट फंडेड, ठीक है, तो सारी तरह की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन यदि या तो गवर्नमेंट फंडेड हो या प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस है, बट एक्सेप्शन भी है क्या कि बाय माइनॉरिटीज, मतलब कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो माइनॉरिटी बेस्ड है उसमें ये क्राइटेरिया लागू नहीं होगा। क्लियर है? तो हमने ये डिफाइन कर दिया कि सबसे पहले किनको दिया था हमने, अब किसको दिया। वहां हमारे पास टर्म आया इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, हमने इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को डिफाइन किया, उसका तीन पॉइंट लाया और हमने बताया कि जो अमेंडमेंट भी लाया तो हमने कैसे अमेंडमेंट लाया। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब मेजर क्वेश्चन अराइज होता है कि ठीक है, गवर्नमेंट ने हंड्रेड थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से क्या दे दिया, ten percent reservation to economically weaker section, but जो आम जनता थी या एनजीओ थे उन्होंने पिटीशन फाइल किया, ठीक है, कि सर हमें प्रॉब्लम है कुछ पैरामीटर्स पे। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको एक टेस्टिंग पैरामीटर्स पे लाया कि क्या जो टेन परसेंट का रिजर्वेशन दिया है हमने, क्या वो basic structure of the constitution को वायलेट करता है, उसको टेस्ट करने की बात की, ठीक है। तो उसी में सुप्रीम कोर्ट ने तीन मेजर इश्यूज उठाया, ठीक है, तीन मेजर इश्यूज। क्या है तीन मेजर इश्यूज? पहला क्या कह रहा है कि हमने अभी तक क्या कहा था कि आप भी अभी तक रिजर्वेशन किस पे मिला था, सोशल बैकवर्डनेस पे, बट क्या इकोनॉमिक क्राइटेरिया हमारे basic structure of the constitution को वायलेट करता है? ये पहला क्वेश्चन कोर्ट ने एग्जामिन किया कि whether the amendment breaches the basic structure by permitting the state to make special provisions including reservation based on economic criteria. उनका कहना है कि क्या स्टेट को ये पावर है कि वो एक स्पेशल प्रोविजन बनाए, रिजर्वेशन दे किसी पीपल को बेस्ड ऑन इकोनॉमिक क्राइटेरिया, और क्या वो वायलेट करता है किसको, basic structure of the constitution. तो पहला क्वेश्चन क्या इशू रेज्ड हुआ, on the basis of economic criteria. Clear? दूसरा, whether it violates the basic structure allowing the special provision in relate to, अब हमने कहा क्या कहा था क्वेश्चन में उनको बेनिफिट्स कहां कहां मिल रहा था? गवर्नमेंट में एंड प्राइवेट फंडेड में। तो कह रहा है कि क्या हमारी मतलब अथॉरिटी है कि हम प्राइवेट फंडेड ऑर्गेनाइजेशन में भी रिजर्वेशन दे सकते हैं, या ये वायलेट कर रहा है basic structure of the constitution को कि ठीक है गवर्नमेंट फंडेड तो समझ में आता है, लेकिन प्राइवेट फंडेड कैसे आप दे सकते हैं? ठीक है, तो ये दूसरा क्वेश्चन एग्जामिन किया, ठीक है, कि क्या स्पेशल प्रोविजंस बनाया जा सकता है जो कहां educational institutes which is private funded in nature. दो, हाँ
लेकिन पहले से कि एस सी और एस टी है उनको तो प्राइवेट में मिलता है।
हाँ ठीक है, उनको कहां मिलता है प्राइवेट में?
एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन
ऐसा है सब जगह मिलता है प्राइवेट फंडेड। कुछ कुछ देखिए, आप ब्लैंकेट नहीं है कि हर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में आप जाएंगे तो एससी और एसटी को ये फैसिलिटीज है। ऐसा कहीं नहीं है कि प्राइवेट फंडेड ऑर्गेनाइजेशन में मैंडेटरी है कि आप एससी एसटी को या ओबीसी को रिजर्वेशन दीजिए। आप किस कॉलेज में थे? अब उसका नेचर मुझे नहीं पता है, ठीक है, लेकिन मैं जितना जानता हूं प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन क्या आता है कि ठीक है, ठीक है, आपने 10% रिजर्वेशन दे दिया, आपने कहा कि बैकवर्ड है, इकोनॉमिक बैकवर्ड है, लेकिन आपने उसमें से एससी एसटी ओबीसी को क्यों एक्सक्लूड कर दिया? पुअर तो भी हो सकते हैं, क्योंकि पहले बैकवर्डनेस किस चीज पे मिली है? सोशल बैकवर्ड। सोशल एंड क्या टर्म था? एजुकेशनली बैकवर्डनेस, हमने उस पर रिजर्वेशन दी है। बट पुअर तो एससी में भी हो सकते हैं, एसटी में भी हो सकते हैं, ओबीसी में भी हो सकते हैं, तो हमने इसमें उनको रिजर्वेशन क्यों नहीं दिया? ये तीन क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट ने रेज किया। क्या क्या किया? तीन। पहला क्या है? इकोनॉमिक क्राइटेरिया क्या वायलेट करता है? सेम सेम स्टेटमेंट सब में है कि क्या स्पेशल प्रोविजन स्टेट बना सकता है to give reservation to on the on the basis of economic criteria. दूसरा कि क्या स्पेशल प्रोविजन बनाया जा सकता है to give admission in private private funded organisations. और तीसरा कि ठीक है, यहां कहता है कि क्या आप उनको एक्सक्लूड कर सकते हो? जब आप पुअर कह रहे हो तो तो पुअर में सब आ गए, तो उनको आपने क्यों एक्सक्लूड किया, ये मुझे एक्सप्लेन करो। ये तीन इशू सुप्रीम कोर्ट ने रेज किया। क्लियर है? यहां तक कोई डाउट? आगे बढ़ते हम लोग।
दूसरा एक और क्वेश्चन उसमें, एक और क्वेश्चन उसमें रेज किया गया। क्या क्वेश्चन रेज किया गया कि ठीक है, हमने पहले से, आपने सुना होगा इंदिरा स्वानी का केस नाइनटी, 93 और 92, 92 है आई थिंक, ठीक है, आगे मैं देख लूंगा। तो 92 में उसमें क्या कहा गया कि जब मंडल कमीशन का रिपोर्ट आया तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको अपहेल्ड किया और बोला कि रिजर्वेशन का मैक्सिमम कैप क्या होगा, 50%। तो कह रहा है क्या इसको भी वो वायलेट नहीं कर रहा है? तो हमें ओवरऑल इसको भी आंसर करना था कि ये जो कैप ऑफ 50% है, जो अगेन हमने जिसको basic structure of the constitution बना दिया था, क्या हम उसको भी वायलेट नहीं कर रहे हैं? तो ये चार क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट ने पूछा और इसी पे इशू पे डिस्कशंस डिबेट चल रहे हैं। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है कि ये जो इश्यूज उठे और ईडब्ल्यूएस का इशू आया है, उसकी वजह से आगे इस ईडब्ल्यूएस में क्या-क्या चैलेंजेस हो सकती है। ठीक है, तो पहला कि अमेंडमेंट ने क्या वायलेट किया, हमने 103rd अमेंडमेंट जो लाया उसने क्या वायलेट किया, basic structure of the constitution, उसका हम चार पॉइंट देख चुके हैं। ठीक है, on the basis of economic criteria, again admission in private funded institution, third why excluding SC, ST and OBC from benefiting this economic weaker section. ठीक है, और चौथा हमने देखा 50% कैप। तो चारों के केस में हमने देखा कि ये जो अमेंडमेंट है वो वायलेट कर रहा है किसको, basic structure of the constitution को। आगे बढ़ते हैं, अगेन ये पॉइंट वही पुट कर रहा है कि अभी तक हमने क्या किया था कि हमने स्पेशल प्रोविजंस किन के लिए बनाए थे, किन के लिए बनाए थे, socially mean socially disadvantage group means educationally, socially and educationally backward को। बट 103rd जो अमेंडमेंट है वो पहली बार क्या हो रहा है, वहां से डाइवर्ट हो रहा है और किस पे दे रहा है, इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे। तो ये एक चैलेंज है। ठीक है, अगेन जो हमने चार बातें की हैं वो, वो यहां भी आएंगी। ठीक है, सेम आ गया कि 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी रूलिंग दे दिया इंदिरा स्वानी केस में कि भैया 50% से ऊपर कोटा नहीं जा सकता है, तो उसके लिए भी एक चैलेंज है। मतलब जो hundred thirty eight, uh, hundred third constitution amendment act आया है उसके लिए ये चैलेंजेस आएंगी। ठीक है, चौथा, चौथा हमने economic backwardness can not be the sole criteria. ये सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि इकोनॉमिक बैकवर्डनेस क्या है, एक टेम्पोररी इन नेचर है। जब टेम्पोररी इन नेचर है तो हम उसको एक सोल क्राइटेरिया नहीं बना सकते हैं एक रिजर्वेशन देने के लिए। चौथा, पांचवा कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस, ऐसा तो नहीं कि उनके फंडामेंटल राइट के हम अगेंस्ट जा रहे हैं, क्योंकि उनका राइट टू प्रोफेशन है आर्टिकल 19 के अंदर, और उसको हम कह रहे हैं कि नहीं तुम्हें भी इन लोगों को रिजर्वेशन देना है। तो पांचवा चैलेंज क्या है, again on the behalf of private funded organisation, कि उनके कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है right to fundamental, fundamental rights of right to profession का, राइट टू ट्रेड का। आगे बढ़ते हैं, एक, एक सेकंड, बस एक सेकंड, मैं इसको खत्म करता हूं। सिक्स पॉइंट क्या कह रहा है कि अभी तक हम लोगों ने सिर्फ बैकवर्ड क्लास को, मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या अलाउ किया है, स्पेशल प्रोविजंस किन के लिए, बैकवर्ड क्लासेस के लिए। अब पहली बार हमने किन को दी रिजर्वेशन, फॉरवर्ड क्लास। और यदि फॉरवर्ड क्लास को भी दिया है तो वो हमारा क्राइटेरिया इकोनॉमिक है, पुअर है, तो हम बाकी को क्यों नहीं दे, ये भी एक चैलेंज से उसको पास होना पड़ेगा। और लास्ट में है कि आपने 8 लाख का जो ये इनकम क्राइटेरिया फिक्स किया है, इसका बेसिस क्या है, क्या इसका कोई साइंटिफिक कैलकुलेशन है, या आपने एक रैंडम नंबर उठाया और बोल दिया इसके नीचे जो भी है वो सब, मतलब जो ऊपर है वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये टोटल 7 चैलेंजेस होंगे, ठीक है, इस hundred third and hundred third constitutional amendment को टेस्ट करने के वक्त, जो कि अगेन 4 हम सुप्रीम कोर्ट के भी सेम इश्यूज थे, उसी को हम लोगों ने चैलेंजेस भी बताया। अब गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है, गवर्नमेंट क्या कह रही है, गवर्नमेंट का भी कुछ पॉइंट होगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा कि हाँ हमने ये सब बातें सोची हैं और हमने क्या दिया है, ये रिजर्वेशन किस बेसिस पे देने की कोशिश की है कि प्रियम्बल में इकोनॉमिक का एक क्राइटेरिया, जस्टिस की हम बात करते हैं तो जस्टिस कौन सी है, कौन सी तीन थी, सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल। तो कहा कि नहीं नहीं देखिए आप, ये हमारे प्रियम्बल में मेंशन है कि जस्टिस देना है जिसमें इकोनॉमिक भी एक क्राइटेरिया है, तो एक उन्होंने वो ले लिया, ठीक है। दूसरा उन्होंने कहा कि article 46 of the constitution also supports reservation for economic weaker section. तो उन्होंने कहा कि कहां आप मुझे दिखाओ, कहां लिखा है आर्टिकल 46 में, तो ये देखिएगा आर्टिकल 46 क्या कहता है। आर्टिकल 46 स्टेट्स करता है कि government and institution must promote the educational and economic interest of, देखना, schedule caste, schedule tribes and other weaker section. तो उन्होंने कहा देखो वीकर सेक्शन लिखा है, ठीक है, मैं इकोनॉमिक, डाल सकते हैं यहाँ पे। तो ये क्राइटेरिया आर्टिकल 46 मेरा मीट करता है। हाउएवर क्या डीपीएसपी जस्टिसिएबल है? नहीं। तो कोर्ट का भी एक पॉइंट है, हम गवर्नमेंट स्टैंड ले रखा है कि हाँ प्रियम्बल कह रहा है कि जस्टिस की बात करता है, उसमें सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल है, एंड डीपीएसपी जो है आर्टिकल 46 में भी ये स्टेटमेंट मेक कर रहा है कि अदर वीकर सेक्शन के लिए भी हम स्पेशल प्रोविजंस बना सकते हैं। ठीक है, तो गवर्नमेंट का स्टैंड यहां पे है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब इसको सुप्रीम कोर्ट मानेगा नहीं मानेगा ये मैटर ऑफ डिबेट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब क्या क्वेश्चन आता है कि क्या जो ये 8 लाख का क्राइटेरिया है वो क्या ओबीसी वाला ही है या ओबीसी से अलग है, कैसे ये अलग है, इसको भी हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने भी कोई, गवर्नमेंट ने बहुत क्लियर स्टैंड नहीं दिया कि 8 लाख क्यों, उन्होंने बस 8 लाख क्या कहा कि struck a fine balance between over inclusion and inclusion error. उन्होंने कहा कि ये क्राइटेरिया हमने ऐसा पुट किया है कि मतलब यहां पे लाने से ऐसा होगा कि बहुत ज्यादा लोग इंक्लूड भी नहीं होंगे और बहुत कम लोग भी इंक्लूड नहीं होंगे। ठीक है, तो उन्होंने भी गोल मडोल एक आंसर दे दिया, उन्होंने भी कोई एक साइंटिफिक क्राइटेरिया पुट नहीं किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, और उन्होंने क्या कहा, एक दूसरा रीजन भी पुट करने की कोशिश की कि अभी जो currently effective income tax exemption है वो कितने के अराउंड है, 8 लाख के अराउंड है, 5 लाख ऐसे है। और उन्होंने अपनी कोई कैलकुलेशन की होगी, उन्होंने कहा जो इफेक्टिव कैलकुलेशन है इनकम टैक्स एग्जम्पशन का वो अप्रोक्सीमेटली 8 लाख के आसपास आता है, इसीलिए हमने उसको एक क्राइटेरिया बना लिया है कि जिसके नीचे हम economic benefits, sorry means reservation benefits लोगों को दे सकते हैं। अब यहां पे क्वेश्चन थर्ड ये हुआ कि लेकिन तो ये आप कहना चाहते हैं कि ये सेम है जो ओबीसी का क्राइटेरिया है, ओबीसी का भी क्रीमी लेयर का क्राइटेरिया क्या है, 8 लाख के ऊपर जो भी होगा वो ओबीसी क्रीमी लेयर में आएगा और जो 8 लाख के नीचे होंगे उनको फायदा मिलेगा, 8 लाख के ऊपर वालों को फायदा नहीं मिलेगा। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, दोनों का क्राइटेरिया अलग है, उसका 8 लाख अलग होता है, इसका 8 लाख अलग होता है। अब हम लोग देखते हैं कि दोनों का 8 लाख कैसे कैसे अलग है। देखिए, अब ये कह रहा है कि कैसे, कह रहा है कि ईडब्ल्यूएस का जो क्राइटेरिया है वो कहता है हर साल का 8 लाख हम देखते हैं, लेकिन ओबीसी का क्या है, पिछले 3 साल का हम देखते हैं कि तीनों साल में आठ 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 लाख से कम है या एक साल में। लेकिन या ईडब्ल्यूएस में क्या है, एवरी ईयर, हर साल तुम्हारा 8 लाख है क्या, हाँ 8 लाख से कम है, हाँ आप ईडब्ल्यूएस ले सकते हो। अगले साल यदि नहीं हुआ तो नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे कितने का क्राइटेरिया था, 3 साल का। तो यहां उन्होंने कहा कि देखो दोनों में अलग है। दूसरा, दूसरा क्या कह रहा है कि ओबीसी में जो है, ओबीसी क्रीमी लेयर को जब हम 8 लाख डिफाइन करते हैं तो क्या करते हैं, income from salaries, agriculture and traditional artisanal professionals are excluded. कह रहा है जो आपको सैलरी मिल रहा है, जो आपका एग्रीकल्चरल इनकम आ रहा है, या कोई ऐसी आर्ट, आर्टिसनल इंडस्ट्री है उससे पैसे आ रहे हैं, तो उसको एक्सक्लूड कर देते हैं, ठीक है। और तब हम 8 लाख कैलकुलेट करते हैं। जबकि ईडब्ल्यूएस की जब हम बात करते हैं तो क्या करते हैं कि ऑल, ऑल फैमिली इनकम को हम लोग इंक्लूड कर देते हैं। तो इसलिए कहा कि देखो 8 लाख का दोनों में सेम नहीं है, डिफरेंस है, ठीक है। थर्ड कहता है कि एक uniform threshold by supreme, supreme court का भी ऐसा मानना था कि जैसे क्राइटेरिया पे हम बात कर रहे हैं कि ठीक है 8 लाख सेम भी हो गया तो कोई ये बात नहीं है, ऐसी ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी आता है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था हमारे लिए। अब रिकमेंडेशन देने से पहले हम लोग एक क्लैरिटी आई क्या ईडब्ल्यूएस क्या है, इसको थोड़ा सा हम लोग एक माइंड मैप बना लेंगे फटाफट। क्या क्या पढ़ा हम लोगों ने ईडब्ल्यूएस में, क्या क्या पढ़ा पहले हमने क्या पढ़ा? जो लोग, अ, कल माइंड मैप नहीं बना पाए थे, हम लोग 5 मिनट से मुश्किल से लेंगे और माइंड मैप इसको बनाने की कोशिश करेंगे। क्या पढ़ा हम लोगों ने पहले ईडब्ल्यूएस के पहले क्या था, बिफोर, बिफोर क्या था, एससी एसटी और क्या था, सोशल एंड एजुकेशनली बैकवर्ड को हमने क्या दिया हुआ था, ठीक है। अब हमने किसको रिजर्वेशन दी, किसको दिया, जनरल कैटेगरी। हमने किसको दिया, जनरल कैटेगरी, ठीक है। उसमें भी किसको, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। कितना दिया, क्लियर है? अब ये देने के लिए, ये देने के लिए हमने क्या किया, क्या किया, कौन सा अमेंडमेंट? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कब आया, ठीक है, और इससे क्या, कि, किसमें चेंज लाया? एक साथ, एक साथ आर्टिकल 15 सब क्लॉज 6 एंड आर्टिकल 16 सब क्लॉज 6। 15 सब क्लॉज 6 क्या कहता है कि special provision for, for economically weaker section, कहां? इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, और वो दोनों हो सकते हैं, government and private funded. Clear, crystal clear. 16 sub clause 6 क्या कहता है? Special provision for, for job for economically weaker section. तो यहां तक हमारा क्लियर हो गया, ठीक है, कि पहले क्या था, फिर हमने अमेंडमेंट लाया और हमने रिजर्वेशन दी 10% की, हमने क्या-क्या बदलाव लाया ये हमने बता दिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा था? क्राइटेरिया। क्राइटेरिया क्या है बताइए? तीन क्राइटेरिया था। पहला लेस देन 8 लाख, फिर agricultural land less than 5 acres, फिर ए, एक साथ, एक साथ फ्लैट, रेसिडेंशियल फ्लैट कितना होना चाहिए? 1000 square feet, residential plot 100 to 200 square, perfect. ऐसे ही एकदम खटाखट लिख दीजिएगा एग्जाम में, एकदम क्रिस्टल क्लियर, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं। अब क्राइटेरिया हमने सेट कर दिया, उसके बाद क्या किया हमने? इश्यूज, सुप्रीम कोर्ट ने इश्यूज रेज किए, इशू रेज किए। क्या थे इशू? पहला बताइए क्या था पहला? पहला नहीं, बेसिक स्ट्रक्चर तो सब में वायलेट हो रहा था, ठीक है। पहला क्राइटेरिया किस चीज का था? Economic criteria violating basic structure of constitution. दूसरा क्या था? दूसरा क्राइटेरिया क्या था? हाँ, आवाज क्लियर, आवाज आ रही है अब क्लियर?
ठीक है। आ, दूसरा क्राइटेरिया क्या था? Private admission in private institutions, again violating same. Third, third क्या था? Third exclusion, exclusion of whom? SC, ST, socially and educationally backward. From what? From 10% of reservation under economic weaker section. Clear है? चौथा, चौथा क्या था? कैप ऑफ 50%। इसको हमने क्या किया? ब्रीच। क्लियर है? ये हमने बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी ऐसी बातें कही। अब हमारे पास इसका मतलब कि हंड्रेड थर्ड जो सीए है उसके सामने क्या-क्या चैलेंजेस है, तो चार तो चैलेंजेस ये हो जाएंगी, ठीक है। तो अब ये देखना है कि क्वेश्चन क्या पूछा है, ठीक है। यदि क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट का इश्यूज पूछा है कि क्या-क्या इश्यूज हैं, तो ये चार पुट कर दीजिए। यदि पर्टिकुलरली कहा है और आपको लिखता है कि नहीं इस hundred third constitutional amendment act में क्या-क्या चैलेंजेस हो सकती हैं, तो सातों पॉइंट लिख दीजिए, ठीक है। क्लियर? अब यहां पे हम लोगों ने फिर से एक बार वही बात कर लेते हैं। चार तो यही हो गया, क्या क्या? इकोनॉमिक क्राइटेरिया, दूसरा क्या था? Private funded institution, third exclusion, चौथा 50% कैप। और 50% कैप में किसका केस आना चाहिए? 1992, ठीक है। पांचवा उसमें हमने क्या कहा था? 8 लैक्स, ये छठा था, ये सातवां था, सातवां हमारा 8 लाख का था, ठीक है। एक था कि अभी तक हमने बैकवर्ड क्लास की बात की थी, अब हमने पहली बार क्या किया? फॉरवर्ड क्लास की बात की, ठीक है। और एक क्या छूट गया? क्या छूट गया? क्या मिस किया हमने? बैकवर्डनेस, टेम्पोररी नेचर, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है, हमने वो लिखा है। तो ये हमारा माइंड मैप बन गया। अब उसके बाद हमने क्या पढ़ा चैलेंजेस के बाद? हाँ, गवर्नमेंट का stand, government stand, government stand किस चीज पे पुट कर रहा है? प्रियम्बल एंड आर्टिकल 46, ठीक है। प्रियम्बल में किस बात की कर रहा है? जस्टिस। जस्टिस में क्या क्या? सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल। तो बोल रहा है देखिए सर है ना इकोनॉमिक, ठीक है, ऐसे मतलब। अब आर्टिकल 46 में वहां किस टर्म पे फोकस कर रहा है? अदर आप लोग पूरा स्टेटमेंट लिखिएगा, ठीक है। अदर वीकर सेक्शन, ये स्टैंड दिया है ना। उसके बाद क्या हुआ, हमने क्या पढ़ा, अब हमने कहा कि एट लैक्स। अब यहां जो ये पॉइंट आया ना हमारा एट लैक्स वाला, हम इसमें कर देंगे कि एट लैक्स क्या दोनों के लिए सेम है, ठीक है। तो यहां पे हम करेंगे कि ओबीसी एंड यहां पे ईडब्ल्यूएस, ठीक है। इसमें क्या है ईडब्ल्यूएस में, ए इसमें क्या है, एक्सक्लूजन है। किसका किसका एक्सक्लूजन है, agricultural income, artisanal income, salary, ये सब का एक्सक्लूजन है। यहां पे क्या है, family income all included, all included. दूसरा क्या है, यहां पे क्या है, थ्री इयर्स, यहां पे क्या है, वन ईयर। क्लियर है, इतना हमने पढ़ा। यही आपको पूरे चार पेज में लिखा, जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा हम आंसर करेंगे, लेकिन हम crystal clear, I am sure आपके दिमाग में चला गया होगा एक एक पॉइंट, एक एक चीज। हम लोग को ऐसे ही अब कल पे भरोसे पे नहीं रहना है। हाँ अब बताइए,
डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर कैसे अराइज होता है सर? ये सुप्रीम कोर्ट के विल पे डिपेंड करता है या फिर उसके लिए भी कुछ बेसिक क्राइटेरिया रहता है?
हम लोगों ने कल भी डिस्कस किया था कि ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में कोई प्रोविजन बेसिक स्ट्रक्चर का नहीं है, लेकिन जुडिशियरी ने जो जो जजमेंट दिया, जुडिशियरी ने एक बार कहा कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है, अगले में कहा ये बेसिक स्ट्रक्चर है। अगेन जुडिशियरी के पास भी कोई क्राइटेरिया नहीं है कि मैं किस बेसिस पे कह रहा हूं कि ये basic structure of the constitution है, बट जुडिशियरी को ये लगता है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ऑब्जेक्टिव था उसके इनलाइन में कोई चीज है जो मिनिमम, मतलब मिनिमम क्राइटेरिया है, मतलब मिनिमम ऐसी बात अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में है जो होनी ही चाहिए, ऐसा जुडिशियरी का इंटरप्रिटेशन है। अब ये एक डिबेट है कि ये सही है गलत है, हो सकता है basic structure of the constitution again change हो रहा हो, और आपने देखा उस समय से कितनी चीजें बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आ गई है, ठीक है। हाँ,
सर, चैलेंजेस एसोसिएटेड के सेकंड पॉइंट में special protection guarantee to socially disadvantaged group is part of the basic structure of constitution, तो उसका आर्टिकल कुछ मेंशन करना है क्या?
हम्म, कहां पे बताया आपने
Challenges associated second point.
चैलेंजेस एसोसिएटेड,
और
हम्म, ये the special protection granted to socially and group is part of the basic structure of the constitution, but हाँ तो इसमें हमने पुट कर दिया ना आर्टिकल पंद्रह का पूरा, आप देखेंगे एक्सेप्शन वो इसके अंदर ही आता है, बट जरूरी नहीं है उसको आप लिखना चाहते हैं पंद्रह एक दो तीन देख लीजिएगा, आप उसको मेंशन कर सकते हैं।
yes sir,
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आपका जो क्वेश्चन था, आपका नाम क्या हुआ? धीरज। तो धीरज जी, कोई जुडिशियरी के पास फिक्स्ड फॉर्मूला नहीं है कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है, ये बेसिक स्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है।
एक तरह से ऑर्गेनिक है ये।
हाँ, ये मूव कर रहा है जैसे जैसे बन रहा है। हमने जुडिशियरी प्रेसिडेंट, जुडिशियरी की एक बड़ी खास बात है कि जब उसका एक बार जजमेंट आता है, उसको बेसिक, उसको भी बेसिस मान के हम आगे के जजमेंट को इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है। तो उसी में है कि हमने मान लिया कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है, तो अब इसी के बेसिस पे एक प्रेसिडेंट सेट हो गया कि नहीं ये तो बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है। हाँ, किसी ने हाथ,
सर जो आठ लाख का जो ओबीसी में है वो सैलरी भी एक्सक्लूड है, तो फिर वो आठ लाख रुपए आया कहाँ से?
हम्म हम्म
रिजर्व
इनकम बाकी जगहों से आ रहा होगा। हम्म
एक चीज और ये सुप्रीम कोर्ट बोला था कि अगर कोई मतलब अपनी आदतों की वजह से उसका इनकम घट गया, उसके लिए मतलब एथिकल मतलब।
अब उतना डिटेल में हम लोग, उतना हम लोग डिटेल नहीं जाएँगे, ठीक है, कि सुप्रीम कोर्ट ने आदतों एंड उनकी बात की, वो सही है, लेकिन मैं कहूँ हमारे पास इतना पॉइंट है ना, हम उतना डिटेल में क्यों जाएँ। वो मतलब एक पर्टिकुलर बहुत, अब वो जुडिशरी का क्वेश्चन हो गया, मान ले कोई जुडिशरी में ऐसी बात पूछी जा रही है, हमारे जनरल स्टडीज का पेपर है, हमें ब्रॉडर पॉइंट्स पता होनी चाहिए, ठीक है। आप वो लिख सकते हैं, बट मैं कहूँगा उतना स्पेस टाइम नहीं है। वो जब भी क्वेश्चन पूछेगा चार पांच डायमेंशन पे पूछेगा, आप उसी को आंसर करेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग क्या कह रहे हैं कि रिकमेंडेशंस क्या हो सकता है, ठीक है, रिकमेंडेशंस, क्योंकि ईडब्ल्यूएस का क्राइटेरिया तो हमने फिक्स कर दिया। अब मान ले bpsc में भी क्राइटेरिया फिक्स है, कल इसमें कोई बदलाव आता है तो सारी जॉब्स, एडमिशंस सब हॉल्ट हो जाएंगी, और एडमिशंस हॉल्ट होंगी तो सेशंस बहुत बार चेंज हो जाएगा, बहुत लोगों का भविष्य खराब हो जाएगा। तो कहा जा रहा है कि जब तक आप कोई एक अच्छा मेथड खोज नहीं लेते हैं या इस पे कोई कंक्रीट डिसीजन नहीं आता है, तब तक इसको चेंज नहीं किया जाए और जो एक प्रोसेस में है उस पे लागू होता रहे, ठीक है। यही रिकमेंडेशंस दिया गया है। फर्दर ये रिकमेंडेशंस भी दिया गया है कि जो ईडब्ल्यूएस का क्राइटेरिया है उसको और क्या बनाया जाए, स्ट्रिंजेंट, ठीक है, जिससे जो सचमुच गरीब व्यक्ति है उसी को मिल सके, ठीक है। तो ये हमारी बेसिक रिकमेंडेशंस इसमें दी हुई है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग हिजाब का इशू पढ़ते हैं।